Hello all and welcome to Recognition IAS. इस वीडियो में हम लोग मेंस टेस्ट सीरीज़ के बारे में बात करेंगे, जो कि upsc और UP-PCS 2021 के एस्पिरेंट्स के लिए होगी। इस टेस्ट सीरीज़ में टोटल 20 टेस्ट हैं और इसकी फ़ी 299 रुपीज़ है। Before going into the details of the test series, सबसे पहले ये डिस्कस करते हैं कि आखिर में सिलेबस क्या है। सिलेबस ऑफ द, अगर दोनों एग्जाम देखें, चाहे वो upsc हो चाहे UP-PCS हो, तो मोर और लेस दोनों के सिलेबस सेम है। UP-PCS में बस थोड़े से यूपी स्टेट के भी क्वेश्चन की डिमांड रहती है, ऐसा सिलेबस में लिखा हुआ है, लेकिन क्वेश्चन क्वालिटी में ऐसा कोई खास डिफरेंस हमें देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर जो हमारा फोकस होगा वो सिलेबस पे होगा। इस सिलेबस में अगर आप देखेंगे तो टोटल हमारे पास 9 पेपर होते हैं। इस 9 पेपर में हमारे पास एक पेपर होता है जिसे हम एस्से का पेपर कहते हैं। इसके अलावा 2 कन्वेंशनल लैंग्वेज के पेपर होते हैं। इसके अलावा आपके 2 optional के पेपर होते हैं, basically paper 1 and paper 2, और इस तरीके से टोटल 4 और GS के पेपर, तो टोटल मिलाकर के आपके पास 9 पेपर्स हो जाते हैं। इस 9 पेपर में optional की प्रिपरेशन तो आप लोग करते ही करते हैं। इसके साथ ही साथ आजकल GS के पेपर की डिमांड काफ़ी ज़्यादा हो गई है। कई बार आपके optional में मार्क्स उतने अच्छे नहीं आ पाते हैं, जिसको कि GS से कंपनसेट करने की कोशिश की जाती है। अदरवाइज जनरली एस्पिरेंट्स इस GS के पेपर में एक एवरेज मार्क्स लेकर के आते हैं और फिर अल्टीमेटली या तो वो सेलेक्ट नहीं हो पाते हैं या फिर सिलेक्शन के बावजूद उनकी जो रैंक होती है काफ़ी पुअर होती है। तो इस वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है आपको अपने GS पे भी इक्वली फोकस करना। इस GS के पेपर में भी अगर हम लोग देखें वन बाई वन पहले डिस्कशन, तो पेपर 1 में हमारे पास टोटल इतने टॉपिक हो जाते हैं, जहां पर art and culture, modern India, post independence, world history, geography and Indian society, ये मोर और लेस पेपर्स हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो पेपर 1 में कहीं पर भी ये नहीं लिखा होता है कि this is the art and culture topic या जो भी है। तो आपको बेसिकली एक मिक्स आंसर लिखना होता है। मिक्स आंसर कहने का मतलब कि आपको आर्ट एंड कल्चर में आप वर्ल्ड हिस्ट्री की भी बात कर सकते हैं, geography की भी बात कर सकते हैं और सोसाइटी की भी बात कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर सोसाइटी की बात करेंगे तो आप हिस्ट्री भी लेकर के आएंगे, geography भी लेकर के आएंगे। तो बेसिकली इस पेपर में जितने भी टॉपिक हैं सारे ही आपको इंटर रिलेट करने होते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं और उस स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन में, हिस्ट्री के क्वेश्चन में ऑब्वियसली आप geography तो नहीं ही लिखेंगे। यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो इस पेपर में जनरली जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो मोर और लेस geography के आपको 5 टू 6 क्वेश्चन मिल जाएंगे, इंडियन सोसाइटी के इसी तरीके से 4 टू 5 क्वेश्चन मिल जाएंगे, वर्ल्ड हिस्ट्री के 2 टू 3 या अधिक से अधिक 4 क्वेश्चन आ जाते हैं, पोस्ट इंडिपेंडेंस के अगेन 2 टू 3 क्वेश्चन या अगेन 4 क्वेश्चन तक आ सकते हैं, मॉडर्न इंडिया में five to six question and art and culture में इसी तरीके से five to six question, total होकर के ये ट्वेंटी क्वेश्चंस आते हैं। हालाँकि सिलेबस तो वही रहता है, लेकिन कई बार पैटर्न बदल दिया जाता है, जैसे कि लास्ट ईयर भी पैटर्न में चेंज देखने को मिला था। अगर इसमें हम लोग देखें तो आर्ट एंड कल्चर का एक ऐसा सेक्शन होता है जहां पर एस्पिरेंट्स जनरली कंफ्यूज्ड होते हैं, इसलिए ये सबसे अच्छा आपके पास एरिया होता है जहां पर आप मार्क्स को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। मॉडर्न इंडिया ये जनरली सब लोग अपने प्रीलिम्स के दौरान में पढ़े होते हैं, तो यहाँ पर देखिए ज़्यादा फोकस मेंस के दौरान में मत करिए, क्योंकि प्रीलिम्स में ऑलरेडी आपने मोरलेस चीज़ें पढ़ रखी हैं, बट आपको यहाँ पर केवल और केवल आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी होगी, दैट्स ऑल। पोस्ट इंडिपेंडेंस ये आपके लिए एक नया टॉपिक होता है, क्योंकि जनरली प्रीलिम्स में इसको लोग पढ़ते नहीं हैं और दिस इज़ द टॉपिक जो जनरली स्किप कर दिया जाता है, तो आप इसमें भी अपना स्कोर कर सकते हैं। तो these are the two areas, this is first number area, this is second number area where you can stretch your marks. Third area जो होती है वर्ल्ड हिस्ट्री का होता है। देखिए वर्ल्ड हिस्ट्री में क्वेश्चन ज़्यादा नहीं होते हैं, but syllabus is very wide, काफ़ी बड़ा सिलेबस है, और अगर कवर करने पे आ गए तो आप, अ, वन मंथ के नियर अबाउट में आपको लग सकता है। लेकिन दिस इज़ वर्थ एक्चुअली, क्योंकि यहाँ पर अगर वर्ल्ड हिस्ट्री में भी टू टू थ्री क्वेश्चन भी आते हैं और अगर आप मार्जिनल, अ, एक से दो नंबर भी एक्स्ट्रा अगर आप ले लेते हैं तो ऑब्वियसली क्यूमुलेटिव रूप में आप इस पूरे के पूरे पेपर में फाइव टू सिक्स नंबर का एज ले सकते हैं, and this is very good, क्योंकि अगर पाँच पाँच नंबर भी अगर सारे पेपर में एज ले लेंगे तो you will have a edge of twenty to twenty five marks, और ये GS के पेपर के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ पर भी आप अगेन आपको वर्ल्ड हिस्ट्री में भी इक्वली फोकस करने की ज़रूरत है। This is the third area where you should focus during your mains preparation. Geography again prelims के दौरान में हो जाती है तो आप एक्स्ट्रा फोकस यहाँ पर नहीं कर सकते हैं या करना भी नहीं चाहिए, because the questions are very general and they are very simple. Similarly Indian society, this is the easiest topic of this paper one, so I would recommend again to go with the topic, और यहाँ पर भी आप अपना मार्क्स स्ट्रेच कर सकते हैं। तो बेसिकली ये टोटल चार टॉपिक हैं जहां पर आप अपने मार्क्स स्ट्रेच कर सकते हैं, और ये वो टॉपिक है जो जनरली आपको इस नवंबर से दिसंबर के ड्यूरेशन में पढ़ना चाहिए, बिकॉज अल्टीमेटली फिर जैसे ही जनवरी आएगा तो आपको प्रीलिम्स की तरफ थोड़ा सा इंक्लाइंड होना पड़ेगा, and, uh, that, that time will be good for preparation of your modern India and geography and all that जो भी चीज़ें हैं। पेपर टू में अगर आए तो यहाँ पर पॉलिटी एंड गवर्नेंस, तो generally what, uh, aspirants do, they read Laxmikanth only, but यहाँ पर लक्ष्मीकांत के साथ साथ आपको जो भी आपका करंट अफेयर्स है या जो भी आपके day to day contemporary themes हैं उनको आपको साथ में लेकर के चलना होगा। So this is the area where generally students do not find any difficulty. तो एक नॉर्मल एरिया होता है जहां पर आप अपनी थोड़ी सी मेहनत पे मार्क्स को ज़्यादा स्ट्रेच कर सकते हैं। This is the area. लेकिन यह है कि जनरली इस पे उतना फोकस करने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि ऑलरेडी ये भी प्रीलिम्स का ही टॉपिक होता है जहां पर आप प्रीलिम्स में काफ़ी डिटेल में करते हैं।
International relation, this is very important area. ये ना सिर्फ आपको मेंस के लिए बस बल्कि आपको आगे इंटरव्यू के लिए भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। So this is very important और इसके लिए आप जितना मेहनत कर सकते हैं उतनी मेहनत करिए। यहाँ पर जो भी पास्ट में इवेंट्स हुए हैं, कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स, उनके बारे में आपको जानना चाहिए। साथ ही साथ जो भी कंटेम्प्रेरी थीम्स चल रही हैं उसको भी आपको इक्वली फोकस करना है। So this is the area again जहां पर आप अपने मार्क्स को स्ट्रेच कर सकते हैं and this is again November to December वाला जोन वाला ये एरिया है। इंटरनल सिक्योरिटी ज़्यादा कुछ खास होती नहीं है, सिंपल होती है, छोटे टॉपिक होते हैं, नियरली आप फिफ्टीन डे में से कवर कर सकते हैं। So this is again a area जहां पर आपको कवर करना चाहिए और दिस इज प्योरली मेंस का टॉपिक। प्रीलिम्स में जनरली इसे नहीं पढ़ाया जाता है। इकोनॉमिक्स, यहाँ पर देखिए प्रीलिम्स और मेंस में अंतर बस ये हो जाता है कि प्रीलिम्स में यहाँ पर फैक्चुअल डिटेल्स आती हैं and they are generally derived from economic survey, economic survey या फिर बजट या फिर जो बेसिक टर्मिनोलॉजीज होती हैं बैंकिंग की या फिर शेयर मार्केट या जो भी चीज़ें होती हैं, जो जनरल फंडामेंटल चीज़ें होती हैं वो आपकी प्रीलिम्स में पूछी जाती हैं। हालांकि इसमें थोड़ा एडवांस वर्जन भी होता है, लेकिन आप उसे डेफिनेशन के फॉर्मेट में ही देख सकते हैं जो कि प्रीलिम्स में आती है। मेंस में आपके कुछ टॉपिक एक्स्ट्रा हो जाते हैं, जैसे इंक्लूसिव डेवलपमेंट, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, इनके ग्रोथ, इसके बारे में एक्स्ट्रा हो जाती है टॉपिक जिसे आपको एक्स्ट्रा पढ़ना चाहिए। And this is the area again where you have to read, क्योंकि जनरली पेपर थ्री में एस्पिरेंट्स के जो मार्क्स आ रहे हैं वो कंसिस्टेंटली लो हो रहे हैं और उसके पीछे रीज़न यही है कि यहाँ पर प्रीलिम्स में लोग केवल ध्यान देते हैं और मेंस में फिर उतना फोकस नहीं कर पाते हैं जितना इन्हें फोकस करना चाहिए। So this is the area where you should focus. Environment and disaster management, देखिए ये ईजीएस्ट टॉपिक होता है इस पूरे के पूरे पेपर थ्री का, और अगेन ये पूरी की पूरी कहानी आप प्रीलिम्स में काफ़ी डिटेल में पढ़े होते हैं। लास्टली टॉपिक आता है साइंस एंड टेक का। साइंस एंड टेक के लिए दो तरीके की प्रॉब्लम जनरली एस्पिरेंट्स फेस करते हैं। एक प्रॉब्लम ये फेस करते हैं कंटेंट नहीं है, कंटेंट, लैक इन कंटेंट, और दूसरी होती है कि आंसर राइटिंग करें तो कैसे करें, द पैटर्न ऑफ आंसर, कि आंसर में पैटर्न क्या होना चाहिए। ये दोनों की दोनों आप इजीली सॉर्ट आउट कर सकते हैं just by practising the questions. Question को प्रैक्टिस करेंगे तो आप इस पूरे के पूरे सिस्टम को बहुत इजीली समझ सकते हैं and this is again area where you should focus. Paper three में मार्क्स इंक्रीज करने का दो ही मंत्रा है। एक, आप अपनी इकोनॉमिक्स को थोड़ी सी इंप्रूव कर जाइए और साथ ही साथ में साइंस पर इंप्रूवमेंट कर लीजिए, क्योंकि जो इन्वायरमेंट का सेक्शन होता है और इंटरनल सिक्योरिटी का सेक्शन होता है ये ईजीएस्ट सेक्शन होता है और यहाँ पर ज़्यादा कुछ खास इंप्रूवमेंट के लिए देखिए होता नहीं है। तो मोर और लेस जो चीज़ें होती हैं वो आप हिस्ट्री से कनेक्ट करके, बायो से कनेक्ट करके, geography से कनेक्ट करके यहाँ पर आप लिख सकते हैं।
लास्ट पेपर आता है paper number four. This is the most variation वाला पेपर। यहाँ पर आप 90 मार्क्स भी पा सकते हैं, 100 भी ले आ सकते हैं, 120 भी ले आ सकते हैं, 130 भी ले आ सकते हैं। आप इट ऑल डिपेंड्स कि आपकी कितनी अच्छी प्रिपरेशन है, कितना अच्छा आपके आंसर का रिप्रेजेंटेशन है। जितना यहाँ पर ओरिजिनल आंसर आप लिखेंगे उतना अच्छा आपको मार्क्स मिलेगा। तो ओरिजिनलिटी पे फोकस करना काफ़ी ज़रूरी होता है। ना तो आपको किसी रेडीमेड मटेरियल का आपको यूज़ करना चाहिए और ना ही किसी भी आपको बुक का मटेरियल यूज़ करना चाहिए। यहाँ पर अगर आप ओरिजिनलिटी लिखेंगे तो surely you will get very good marks in this paper. So अगर एक ओवरऑल देखेंगे तो there are few areas जो मेंस ओरिएंटेड आप कह सकते हैं टॉपिक है और कुछ एरिया हैं जो प्रीलिम्स ओरिएंटेड टॉपिक हैं। If I am not wrong then next paper will be on twenty seventh of June. सत्ताईस जून को I guess आपका सीएससी का प्रीलिम्स है। तो 27 जून के लिए I would recommend कि आप एटलीस्ट मार्च तक अपने till March, I would say fifteenth March तक आप अपने optional की पढ़ाई करते रहिए और साथ ही साथ में GS मेंस की ओर फोकस करिए और उसके बाद से मेंस के बाद आप प्रीलिम्स में लग सकते हैं। अब ये प्रीलिम्स में आप लगने पे केवल ये नहीं कि केवल प्रीलिम्स की स्टडी करिए, प्रीलिम्स का ही प्रिपरेशन करिए, नो, यहाँ पर आपको प्रीलिम्स प्लस मेंस दोनों साथ में लेके चलना होगा। ये आपके पास जो तीन महीने का टाइम है, फिफ्टीन मतलब हाफ ऑफ द मार्च ही आपके पास है, मार्च, अप्रैल, मई, जून, तो you have nearly more than three three month. तो यहाँ पर आपके पास लेकिन कुछ दो डॉक्यूमेंट एक्स्ट्रा भी आ जाते हैं। एक आ जाती है आपकी बजट एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट के रूप में और आ जाती है economic survey. So these are the two areas जो आपको एक्स्ट्रा पढ़ना होता है, and that is why we are giving you one month extra time और fifteen day extra time so that कि आप इसे प्रॉपरली रीड कर सकें, because this is the area where generally questions do come. तो इस वजह से आप इस एक स्ट्रैटेजी को फॉलो कर सकते हैं कि अभी आप फिलहाल optional स्टडी और मेंस की स्टडी, जो मेंस के टॉपिक्स हैं उन पे आप एक्स्ट्रा फोकस करिए, practice more on the answer writing, and फिर उसके बाद से आप प्रीलिम्स पे स्विच हो सकते हैं, बट प्योरली स्विच मत होइएगा, वहां पर आप भी अगेन क्वेश्चन प्रैक्टिस अगर आप करते रहेंगे तो surely will get through with this examination. For that again you can use the test series. तो टेस्ट सीरीज के सिलेबस भी accordingly based on the pattern and based on the requirement he design किया गया है। उन टॉपिक्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है जो जनरली या तो स्किप किए जाते हैं या फिर वहाँ पर प्रॉब्लम होती है आंसर राइटिंग करने में। So this is the schedule for the test where your test will start from twenty, uh, twenty first of November. आपकी एक टेस्ट हो जाएगी आपकी इंडियन सोसाइटी की। You will have two test for international relations. Ethics and integrity के अगेन दो टेस्ट हैं, बट बीच में थोड़ा इंटरवल है, and this interval is because ethics and integrity में देखिए एक मैच्योरिटी की जरूरत होती है।
और वो मैच्योरिटी आपको विद द टाइम आती है। जैसे आपने आंसर लिखा, फिर आपने पढ़ाई की, आपने टेस्ट अटेम्प्ट किया, अब आपको एक मैच्योरिटी की जो प्रोसेस होती है वो स्टार्ट हो जाती है। फिर आफ्टर सर्टेन डेज, आप फ्यू डेज जैसे कि वन वीक और टू वीक के अगर आप ब्रेक लेते हैं तो you will surely have a more mature form of this ethics study, and that is why यहाँ पर एक ब्रेक दिया गया। और इस ब्रेक में एक सिंपल टॉपिक इंटरनल सिक्योरिटी आप इजीली अटेम्प्ट कर सकते हैं। बाकी इंडियन सोसाइटी के एक पेपर रहेंगी और फिर आपका environment, disaster management, science and tech इसकी, ये दोनों पेपर इसलिए केवल सिंगल रखा गया है because देखिए यहाँ पर कंटेंट प्रॉब्लम तो एज सच खास नहीं है या फिर आपके साइंस वाले पोर्शन में हो भी सकती है, लेकिन यहाँ पर जो only thing that you have to learn is the pattern of the answer, कि आखिर में आपको अपने आंसर का पैटर्न किस तरीके से रखना है। इसे अगर आप समझ गए तो फिर आपको इस पेपर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके अलावा world history, again this is a most important topic and that is why again included. बाकी इंडियन इकोनॉमी एक पेपर आपका यहाँ पर हुआ है जो कि इंडियन इकोनॉमी के बेसिक्स होगी, और यहाँ पर again this is the topic where basically economic survey and the budget questions are being asked. और यहाँ पर थोड़े से applied format of the questions रहेंगे जैसा कि जनरली आप लोग एग्जाम में देखे हुए होंगे। पॉलिटी एंड गवर्नेंस में जनरली पॉलिटी तो पढ़ लेते हैं बट गवर्नेंस को आप स्किप कर देते हैं, लेकिन governance is again becoming more and more important in the examination, mains examination, and that is why you have to focus on these subjects. Clear? Art and culture के लिए again we have to test, so you can attempt again ताकि आपको एक mature format of the answer writing in art and culture हो जाए। मॉडर्न हिस्ट्री के लिए again there are two you can say test, and these test are intensely being designed after February. उसके पीछे रीजन यही है कि यहाँ पर आप अपने प्रीलिम्स स्टडी में भी लग चुके होंगे और प्रीलिम्स के लिए भी प्रीलिम्स वाले टॉपिक ही रहेंगे, ताकि आप अगर आंसर राइटिंग भी कर रहे हैं या पढ़ाई भी कर रहे हैं तो आपके पैरेलली प्रीलिम्स भी आपकी प्रिपेयर होती जाए। After completion of this mains test series आपको प्रीलिम्स में भी 70% प्रिपरेशन हो चुकी होगी, केवल 30% ही आपको जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए जो स्टडी करना होता है केवल वही करना पड़ेगा, अदरवाइज आपकी एक पूरी प्रिपरेशन हो चुकी होगी after the end of this test. But the only thing that you have to focus is the determination. जितना ज़्यादा आप डिटरमाइंड रहेंगे, जितना ज़्यादा आप सेक्रीफाइसेस किए रहेंगे, जितना ज़्यादा आप अपने स्टडी को टाइम दिए रहेंगे, उतना ही आपकी अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी। Generally what students do, and that is the mistake again, कि वो शुरुआती इस टाइम पे जैसे नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ये तीन जो महीने का समय होता है जनरली इसमें वो डिस्ट्रैक्टेड रहते हैं, डाइवर्ट हो जाते हैं अपने जो गोल होती है उसके लिए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज होगी कि जहां पर आपके पास एक शेड्यूल होगा, you will have a plan, you will have the material and ultimately you can attempt the test and you can again study and prepare in a scheduled manner. तो इस तरीके से आप अगर टेस्ट सीरीज के लिए इंटरेस्टेड हो तो बिल्कुल ले सकते हैं। So next thing, what is the fee for the test series? Again the same, uh, 299 without model answer, and with the model answer it will be 1500 as it was for the optional test. So, uh, those who are interested and want to join, you can, uh, join just by visiting recognitionias.in, or you can also send, uh, email on recognitionias@gmail.com. इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट होता है तो you can again reach us by using the given methods. अपने डाउट्स को आप ईमेल के थ्रू भी पूछ सकते हैं। So this is all, best of luck for all your future goals.